जैशरी महांकल जैशरी महांकल दोस्तों आप सभी का आपकी अपने चैनल में एक बार फिर से आपका स्वागत है आ भार है यदि अभी तरका आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल से आप नहीं जुड़ हैं मैं आप से छोटा से निवेदन करना चाहती हूं कि आप चैनल को सब्सक्राइब कर ले और चैनल से जुड़ जाए इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मन नहीं लगता बहुत सो लोगों की परियोति मन हमारा नहीं लगता क्या कारण है क्या वज़र है और बहुत सारी इस कुशे पर प्रश्ट पूछे जाते हैं देखिए मन जो है वो हमारा अजस्तिर है कभी यहां कभी वहां मन और दिमाग इन दोनों के बीच का जो ताना बाना है हम उसे शेहन करते हैं उसे हम सहते हैं और हमारी प्रतिक्रिया है हमारे जिवन की उप्योंगिता है और शक्ता है इन सभी में मन और दिमाग का जो तालमेल होता है बहुत मात्मून है दोनों का तालमेल ही मन को शांत रख पाएगा मन कहरा ये करो दिमाग कहरा ये करो और दोनों के प्रभाव में अगर दिमाग ज़्यादा तेज होगा या मन ज़्यादा तेज होगा वो आप उस और अग्रेसर हो जाएंगे तो मन को शान करने के लिए सबसे पहला उपा है कि आप इश्वर का इस्मरण करें जो भी आपके इस्टेले होता है दूसरा उपा है कि जितना काम करेंगे दिमाग को हिस्त रखेंगे अच्छे काम में पहले एक लक्ष होना चाहिए लक्ष पे काम करने के बाद हमें जो उससे अरजित होता है जो प्राप्त होता है जो भी चीच अच्छा हो बूरा हो जो भी हो हमें उस लक्ष की और अग्रिसर होना चाहिए तो कि लक्ष रोहेगा तो मन भटकेगा ने कि मन को उसी जगा बार-बार केंदरी तारब करेंगे कि हमें ये काम करना है ये काम करना है और आप उस काम को बहुत अच्छे से कर पाएंगे और आप पोजिट्व सकारत्मक रिजल्ट बिलेगा दूसरी बात तीसरी बात है कि हम खाली दिमाग सेतां के कर लेगा जब पॉजिटिव रहेंगे जितना सकार अत्मक रहेंगे उतना आपके लिए अच्छा रहेगा इसलिए पॉजिटिव रहने के एक पॉजिटिव आदत आप बना ले तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा अपने एटिट्यूट में पॉजिटिविटी को ढालने के सकार अत् प्रिशानी का आपको हल मिल सकता है अगर आप पॉजिटिव हैं तो बिल्कुल प्रैक्टिकली बात बिल्कुल सहीं और सटीक बात आपसे शेयर कर रहा हूं कोई भी इसमें लाव या कोई तर्क संगत ना हूई या कुछ भी बात हो पर इन सबीची उपर आप ध्यान दे और अगर इन पर ध्यान देंगे तो जरूर आप मन भठकेगा नहीं और मन हर जगा लगेगा अगर अच्छा लगाओ तो लाइक करें शेयर करें जिन्हों को सब्सक्राइब करें कमेंट्स करें जैश्री बाहाँ